नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका R Kay Educational यूट्यूब channel में। दोस्तों आज हम MS Word 2010 के Insert tab को पूरा step by step ध्यान से पढ़ेंगे। दोस्तों अगर आपको MS Word 2010 के फाइल टैब और Home टैब में अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे पीछे वाले वीडियो को आप देख सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों अब हम Insert tab के अंदर चलते हैं। Insert tab के अंदर देखो दोस्तों हमारे पास अलग अलग ब्लॉक्स बने हुए हैं। सबसे पहला ब्लॉक कौन सा? पेज ब्लॉक, फिर टेबल ब्लॉक, फिर इलस्ट्रेशन ब्लॉक है हमारे पास, उसके बाद में लिंक ब्लॉक, फिर हेडर एंड फुटर ब्लॉक, फिर हमारे पास टेक्स्ट ब्लॉक और फिर हमारे पास सिंबल ब्लॉक। टोटल ये हमारे कितने हैं? सेवन ब्लॉक्स हैं दोस्तों। अब हम सबसे पहले ब्लॉक के अंदर चलते हैं, वो हमारा कौन सा है? पेज ब्लॉक होता है। अब देखो दोस्तों पेज ब्लॉक में हमारे पास सबसे पहला क्या आता है? कवर पेज। कवर पेज हम क्यों यूज करते हैं? तो सबसे पहले देखो दोस्तों इसके बारे में देखते हैं। Insert a fully formatted cover page, you fill in the title, author, date and other information. ये क्या कह रहा है? Insert a fully formatted cover page. ये आपको एक फॉर्मेटेड कवर पेज देगा, मतलब जिसकी फॉर्मेटिंग पहले से हुई हुई है, ऐसा एक पेज आपको प्रोवाइड करवाएगा। कवर पेज बनाने के लिए सबसे पहली बात यह है कि दोस्तों कवर पेज हम काफ़ी लंबा जो हमारा डॉक्यूमेंट होते हैं, जैसे कोई बुक वगैरह हमने टाइप की है तो वो काफ़ी लंबी है, तो उस बुक के लिए हमें एक उसका फ्रंट पेज या उसका कवर पेज हमें तैयार करना पड़ता है। कवर पेज हम तैयार क्यों करते हैं? इसका अट्रैक्टिव दिखने के लिए हम उसका कवर पेज को डिजाइन करते हैं अलग से। तो देखो, देखो दोस्तों कवर पेज के लिए हम यहाँ पे जाते हैं, हमारे पास अलग अलग डिजाइनों को देखो कवर पेज यहाँ पे दिए हुए हैं। जैसे हमने इनमें से कोई भी, जैसे हमने ये चूज कर लिया, तो हमने क्लिक किया, क्लिक करते ही हमारा इंसर्ट हो गया। अभी क्या कह रहा है? टाइप द कंपनी नेम, कि आपकी कोई कंपनी चल रही है तो आप उस कंपनी का नाम लिख दीजिए यहाँ पे। अगर है तो यहाँ लिख सकते हैं कि या कंपनी या कोई फर्म जो भी है उसका नाम लिख दो। फिर टाइप द डॉक्यूमेंट टाइटल, कि आपका जो डॉक्यूमेंट है उसका टाइटल क्या वो टाइप कीजिए यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, जैसे हमारी बुक का नाम क्या है, C O M P U T E R, की बुक का नाम, सॉरी टी ई आर, ये हमारी बुक का नाम क्या है, कंप्यूटर। फिर क्या करें, टाइप द डॉक्यूमेंट सब टाइटल, कि अगर आपका डॉक्यूमेंट का कोई सब टाइटल है तो वो भी यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। फिर कह रहा है इंडिया, ये इंडिया देखो दोस्तों कंट्री का नाम नहीं है, ये ऑथर का नाम है। जैसे देखो इसके ऊपर जाते ही दिखा देगा हमें, ये देखो ऑथर, ऑथर कौन है, जैसे देखो लिखने वाला कौन है, ये उसका नाम पूछ रहा है आपसे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया क्या, R A J E N D R A, ये ऑथर कौन हो गया, राजेंद्र हो गया, जैसे मैंने मेरा नाम डाल दिया। फिर ये ईयर पूछ रहा है कि बुक की ईयर कौन सी है पब्लिश की, तो यहाँ पे आप या तो आप 2022 लिख दो या फिर आप यहाँ से इस डाउन एरो की से भी आप उसकी डेट वगैरह चूज कर सकते हो दोस्तों। फिर उसके बाद में हम कहाँ जाते हैं, नीचे देखो दोस्तों क्या बता रहा है, टाइप द कंपनी एड्रेस, की कंपनी का आप एड्रेस टाइप करो। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ वार्ड नंबर, वार्ड नंबर जैसे twelve comma P I L A N I Pilani. तो देखो दोस्तों ये जैसे मैंने एड्रेस टाइप कर दिया। उसके अलावा कुछ आपको टाइप करना तो देखो दोस्तों अलग अलग ब्लॉक्स आपके पास दे रखे हैं, जो भी आपको टाइप करना हो यहाँ आप इन ब्लॉक्स के अंदर कर सकते हो। तो ये होता है हमारा कवर पेज। फिर उसके आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या था, ब्लैंक पेज। तो ब्लैंक पेज के लिए दोस्तों यहाँ पे आते हैं। ब्लैंक पेज क्या कहता है दोस्तों, ये ब्लैंक पेज प्रोवाइड करवाएगा आपको। वैसे दोस्तों हमारा ब्लैंक पेज देखो, ब्लैंक पेज क्या होता है दोस्तों, जैसे देखो Insert a new blank page at the cursor position, जहां पे हमारा कर्सर है उसकी पोजीशन से आगे हमें क्या देगा, एक नया पेज देगा। जैसे हमारा कर्सर कौन से पेज पे है, टू पेज पे है, तो अब जो नया पेज देगा वो हमें थ्री पेज देगा दोस्तों। तो नया पेज की हमें जरूरत वैसे पड़ती भी नहीं है MS Word के अंदर। जैसे आप इसके अंदर कुछ टाइप करते जाओगे ना, तो देखो दोस्तों ये ऑटोमेटिक आपको ब्लैंक पेज दे देगा। ये देखो दोस्तों, ये देखो जैसे हम यहाँ आए, हमने एंटर की प्रेस की, पेज खत्म हुआ, तब प्रेस करते ही, एंटर की प्रेस करते ही हमें ऑटोमेटिक न्यू पेज के अंदर लेके चला जाएगा। अगर फिर भी आप चाहते हो कि नहीं हमें पहले ही यहाँ काम कर रहे हैं फिर भी हमें क्या चाहिए, वहां पे नया पेज एंटर चाहिए, नीचे इंसर्ट चाहिए हमें। तो देखो दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टू ऑफ टू, मतलब हमारे पास टोटल पेज कितने हैं, टू है, और हमारा कर्सर मूव कौन से में कर रहा है, टू पेज पे कर रहा है। तो देखो जैसे मैं ये वन पे क्लिक करता हूँ, फिर देखो अब क्या दिखा रहा है, वन ऑफ टू, मतलब टोटल पेज कितने हैं, टू है, और कर्सर मूव कहाँ कर रहा है, वन में, और टोटल वर्ड कितने लिखे हुए हैं, ट्वेल्व वर्ड यहाँ पे हमने टाइप कर रखे हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों जैसे यहाँ पर हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ब्लैंक पेज पे करेंगे तो देखो दोस्तों फिर नीचे टू ऑफ टू है ना, वहां पे क्या हो जाएगा, थ्री ऑफ थ्री हो जाएगा। देखो दोस्तों थ्री ऑफ थ्री हो गया, फिर दोबारा किया फोर ऑफ फोर। तो इस तरीके से हमें जितने चाहे हम पेज यहाँ पे पहले से ही इंसर्ट करके रख सकते हैं दोस्तों। फिर उसके आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो ये हमें क्या कहता है, पेज ब्रेक। पेज ब्रेक का मतलब क्या होता है दोस्तों, पेज ब्रेक का मतलब ये नहीं होता कि पेज को ब्रेक कर देगा। देखो दोस्तों इसमें पेज ब्रेक की शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल प्लस रिटर्न। फिर क्या लिखा हुआ है, start the next page at the current position, कि जहां पर हमारी करंट पोजीशन है वहां से हमें क्या दे देगा, एक नेक्स्ट पेज प्रोवाइड कर देगा। मतलब कहने का ये दोस्तों कि जो पेज ब्रेक होता है ना, वो पेज को ब्रेक नहीं करता है, जहां पे हमारे पैराग्राफ या हमारे सेंटेंस लिखे होते हैं ना, उन टेक्स्ट को ब्रेक करता है वहां से, और उनको ब्रेक करके नेक्स्ट पेज के ऊपर लेके चला जाएगा, न कि वहां से पेज को ब्रेक करेगा। पेज को ब्रेक नहीं करता है कभी भी। जैसे देखो दोस्तों इसमें मैं थ्री पैराग्राफ टाइप करवा लेता हूँ। जैसे दोस्तों देखो equal R A N D rand और शिफ्ट नाइन और जीरो प्रेस किया और हमने एंटर की प्रेस की, तो देखो दोस्तों हमारे पास कितने आ गए, थ्री पैराग्राफ आ गए। अब देखो दोस्तों जैसे मुझे यहाँ पर पेज को ब्रेक करना है, तो पेज को ब्रेक करने के लिए मैं यहाँ पे माउस वो से क्लिक किया, क्लिक करने के बाद क्या करूंगा, देखो पेज ब्रेक पे करते ही यहाँ से जो नीचे का है ना पैराग्राफ वो नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। देखो दोस्तों यहाँ पे क्लिक किया, करते हैं देखो ये पेज था, फिर पूरा पेज खाली बच गया, नेक्स्ट पेज पे दोनों पैराग्राफ चले गए। हम चाहते हैं कि अब क्या हो, कि अब यहाँ से है ना इस लाइन से आगे का क्या हो, नीचे चला जाए, नेक्स्ट पेज में ब्रेक हो जाए। ये देखो दोस्तों ये लाइन आ गई यहाँ तक, उसके बाद का हमारे पास कहाँ गया, नेक्स्ट पेज में आ गया। ये होता हमारा पेज ब्रेक दोस्तों। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास नेक्स्ट ब्लॉक कौन सा आता है, टेबल ब्लॉक आता है। टेबल ब्लॉक के अंदर हम टेबल को कैसे ड्रॉ करते हैं वो देखते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम इनको एक बार कट कर देते हैं सभी को, कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया और डिलीट प्रेस कर दिया, हमारा पूरा पेज खाली हो गया। अब हम कहाँ चलते हैं, टेबल ब्लॉक के पास चलते हैं। टेबल ब्लॉक दोस्तों क्या कह रहा है हमें, इंसर्ट और draw a table into the document. Document के अंदर आप एक टेबल को इंसर्ट भी कर सकते हो और खुद भी आप उस टेबल को ड्रॉ भी कर सकते हो, बना भी सकते हो। जैसे इसके ऊपर मैंने क्लिक किया, फिर देखिए दोस्तों ये हमारे पास कुछ टेबल बनी हुई भी है। अगर आप जैसे यहाँ से आप टेबल को बनाना चाहते हो, जैसे हमने ये बना लिया, इसमें आप बनाना चाहो कुछ भी कर सकते हो। इसको कट कर देते हैं, फिर हम इंसर्ट पे जाते हैं और हमारे पास क्या आता है, टेबल ब्लॉक के अंदर जाकर के अगर हमारे पास टेबल अगर इन कॉलम से भी हमारा काम नहीं चल रहा है, ये टोटल कितने हो गए दोस्तों, इसमें कॉलम तो टेन है दोस्तों और रो कितनी है, एट है। देखो ऊपर लिखा हुआ टेन इंटू एट, मतलब कॉलम टेन है और रो कितनी है, एट है। अगर इसमें हमारा काम नहीं चल रहा, जैसे हमारे पास कॉलम हमें ट्वेल्व चाहिए, रो हमें टेन चाहिए, तो हमारा काम नहीं चलेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट टेबल पे जाएंगे और हमें क्या करेंगे, जैसे रो हमने कितनी कर दी, ये सॉरी कॉलम हमने कितने कर दिए, ट्वेल्व कर दिए, और रो हमने कितनी कर दी, टेन कर दी। करके हम क्या करेंगे, ओके प्रेस करेंगे तो देखो दोस्तों ये टेबल हमारी ड्रॉ हो गई। ट्वेल्व इसके अंदर क्या है, कॉलम, और टेन क्या है इसके अंदर, रो है दोस्तों। अब देखो इस टेबल को हम अपने अकॉर्डिंग देखो यहाँ से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जितना चाहो आप जैसे चाहो उसको एडजस्ट कर सकते हो दोस्तों। फिर यहाँ से आपकी टेबल की देखो डिजाइन है आपकी, तो ये डिजाइन वगैरह ये दोस्तों हम डिजाइन टैब के अंदर हम इसका पूरे डिजाइन टैब का अलग से एक ट्यूटोरियल बनाएंगे, एक अलग से एक पूरा वीडियो बनाएंगे इसका, तो उसके अंदर आपको पूरा ध्यान से समझाएंगे इसको। फिर हम वापस चलते हैं इंसर्ट के ऊपर। फिर देखो दोस्तों इंसर्ट में हमारा टेबल हो गया, जितनी चाहिए हम इसको ले सकते हैं। फिर आता हमारा ड्रॉ टेबल। ड्रॉ टेबल के लिए एक बार हम इस टेबल को क्या करते हैं दोस्तों, डिलीट कर देते हैं एक बार इसको हम। फिर उसके बाद देखो दोस्तों हम ड्रॉ टेबल, देखो ड्रॉ टेबल आपको क्या बता रहा है दोस्तों, draw the border of a table, कि एक टेबल के बॉर्डर ड्रॉ कैसे किए जाते हैं वो आपको बता रहे हैं यहाँ पे। अब देखो दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, देखो यहाँ से माउस को प्रेस करके खींच रहे हैं नीचे, देखो ये हमारे बॉर्डर तैयार हो गए दोस्तों। अब बॉर्डर तैयार होने के बाद इसके अंदर हम रो बनाते हैं। देखो दोस्तों यहाँ से क्लिक किया माउस को और माउस के लेफ्ट की को दबाए रखना दोस्तों, छोड़ना मत इसको। ये देखो दोस्तों आगे लाइन टच हो गई, अब इसको आप छोड़ दो, छोड़ते देखो ऑटोमेटिक लाइन बन गई। ये देखो दोस्तों यहाँ से हम दोबारा खींचते हैं लाइन को और ये देखो हो गई, छोड़ दो इसको। आप जितनी चाहो इनकी विड्थ वगैरह हाइट वगैरह जो भी बढ़ाना चाहो वो बढ़ा सकते हो दोस्तों। तो एक चीज़ का ध्यान रखना दोस्तों कि लाइन को आप तिरछी नहीं खींच सकते, जैसे हमने ऐसे खींचना चाह रहे हैं तो देखो ऐसे ही जाएगी फिर ये, जैसे ऐसे आप तिरछी खींचना चाह रहे हो तो नहीं जाएगी दोस्तों, देखो नहीं जा रही है, तो लाइन हमेशा क्या जाएगी, सीधी जाएगी। फिर जैसे हमें कॉलम डिवाइड करने हैं, जैसे दोस्तों देखो मैंने तिरछा कॉलम किया, नहीं होगा, देखो नहीं हुआ दोस्तों, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, कॉलम को भी क्या करना पड़ेगा, सीधा करना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों जैसी चाहो आप टेबल इसके अंदर क्रिएट कर सकते हो दोस्तों। ये होता है ड्रॉ टेबल कि आप अपने हिसाब से जो भी टेबल क्रिएट करना चाहो कर सकते हो। फिर उसके आगे बढ़ते हैं, देखो हमारे पास क्या आता है, कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल, कि टेबल के अंदर टेक्स्ट को क्या करना है, हमें कन्वर्ट करना है। लेकिन उसके लिए अभी देखो ये व्हाइट हो रहा है, ये काम नहीं कर रहा है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हमें कट करना पड़ेगा। देखो कट कर दिया और हम क्या करेंगे, कुछ पैराग्राफ टाइप करवाते हैं। देखो equal R A N D rand shift nine और जीरो प्रेस करके हम क्या करते हैं, हमने तीन पैराग्राफ टाइप करवा लिए दोस्तों। अब हम कहाँ जाते हैं, इन पैराग्राफ को पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो कंट्रोल ए से हमने क्या कर दिया, इनको सिलेक्ट कर दिया। फिर हम जाते हैं कहाँ पे, जैसे दोस्तों सिलेक्ट कर लिया, अब इंसर्ट के अंदर जाते हैं और हम किस में जाएंगे, कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। जैसे हमने ये किया, जैसे हमने कॉलम कितने कर रहे हैं, हम दो ही कॉलम कर रहे हैं, जैसे हमने दो कॉलम किए और ये टेबल देखो दोस्तों हमने क्रिएट कर दी। आप जैसे चाहो इस टेबल को क्रिएट करवा सकते हो, मतलब लिखे गए टेक्स्ट के ऊपर टेबल को अप्लाई करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कन्वर्ट टेबल का यूज करते हैं। फिर उसके बाद में आता है एक्सेल स्प्रेडशीट, तो उसके लिए दोस्तों इस टेबल को हम कट कर देते हैं। उसके बाद में देखो ये कट कर दिया हमने। उसके बाद में हम क्या करेंगे, एक्सेल स्प्रेडशीट। एक्सेल स्प्रेडशीट में क्या होगा दोस्तों, इंसर्ट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट, मतलब एक्सेल का जो पेज होगा वो इसके अंदर खुल जाएगा। देखो इसको क्लिक करते ही।
ये देखो दोस्तों एक्सेल का पेज आ गया हमारे पास। अब अब इसको हम बढ़ा भी सकते हैं। देखो इसकी साइज को हम, ये देखो दोस्तों हमने पेज की साइज को बढ़ा लिया। अब यहाँ पे एक्सेल का पेज आ गया। एक्सेल का पेज देखो इसके अंदर हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट्स लिख देते हैं, जैसे हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस, जैसे हमने ये ले लिया। फिर आगे हम क्या चाहते हैं, T O T A L total ले लिया हमने। फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं, इनके मार्क्स लिख देते हैं, जैसे 94, 92, 59, 83, जैसे हमने ये कर दिए। फिर हम क्या चाहते हैं, इस कॉलम में इनका ऐड करवाना है। तो देखो दोस्तों आपके एमएस वर्ड के अंदर ऐड नहीं होता, फॉर्मूला यूज नहीं होता वहाँ पे, इसलिए हमने क्या किया, स्प्रेडशीट को यूज किया ताकि हम फॉर्मूले से इसको आसानी से कर सकें। जैसे इनको सिलेक्ट किया और क्या करेंगे, ऑटो सम पे कर दिया, तो ये हो गया। तो इसलिए हम किसका यूज करते हैं, स्प्रेडशीट का यूज करते हैं एमएस वर्ड के अंदर। अब आप कहोगे दोस्तों कि ये तो देखो हमारा क्या है, एक्सेल का पेज है और हम काम किसमें कर रहे थे, वर्ड के अंदर कर रहे थे, तो अब क्या होगा, तो यहाँ पे देखो बाहर जो खाली जगह है ना, यहाँ पर एक बार क्लिक करना, एक्सेल का पेज आपका गायब हो जाएगा। देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों हो गया पूरा पेज गायब। तो ये होता है हमारा क्या, आपकी स्प्रेडशीट होती है। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, हम किसके पास जाएंगे, क्विक टेबल के पास जाएंगे। क्विक टेबल के लिए जाने के लिए देखो दोस्तों हम नेक्स्ट पेज पे क्लिक करते हैं। देखो नया पेज ले लेते हैं एक बार, हम एंटर की प्रेस कर रहे हैं तो देखो दोस्तों आ गया हमारा नया पेज। अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर जाएंगे क्विक टेबल के ऊपर। क्विक टेबल का यूज क्यों करते हैं दोस्तों, क्विक टेबल का हम यूज इसलिए करते हैं दोस्तों कि कई बार हमें टेबल के डाटा तो हमारे पास होते हैं, लेकिन हमें ये आइडिया नहीं रहता कि हम उस टेबल की डिजाइन कैसी बनाएं, हम इस कंफ्यूजन में रहते हैं। तो इसलिए इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमें एमएस वर्ड ने एक ऑप्शन प्रोवाइड करवाया क्विक टेबल का, जिसके अंदर क्या होगा, ये हमें कुछ टेबल के फॉर्मेट पहले से ही बनाकर दिए हुए हैं। जैसे हमें कैलेंडर बनाना है तो इसके ऊपर जैसे कैलेंडर का फॉर्मेट दिया हुआ है तो इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। अब आप कहोगे नहीं भाई कैलेंडर तो हमें जून का बनाना था, तो आप इसको क्या करो, यहाँ क्लिक करो और इसको काट दो और जे यू एन ई हमने जून कर दिया, ये जून का बन गया। अब आप कहोगे नहीं भाई जून में तो फ्राइडे से डेट स्टार्ट हो रही थी, तो हम क्या करेंगे, इसको काट दिया हमने, इसको भी काट दिया, इसको भी काट दिया। यहाँ से हम क्या करेंगे, वन। अब जैसे हमें दोस्तों आगे जाने के लिए टैब की प्रेस करो, टू थ्री, ये देखो थ्री, जो भी हमें चाहिए अब उसको हम बना सकते हैं। हमें किस लिए यूज होता है, बने बनाए फॉर्मेट हमें प्रोवाइड करवाने के लिए क्विक टेबल का यूज किया जाता है। फिर उसके आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों हमारे पास क्या आता है, इलस्ट्रेशन आता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एक बार इसको कट कर देते हैं। इलस्ट्रेशन में हमें सबसे पहले क्या मिलता है, पिक्चर्स मिलती है दोस्तों। जैसे दोस्तों पिक्चर्स में क्या आएगा, जैसे हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि MS Word 2010। अब हम MS Word 2010 से रिलेटेड कोई फोटो डालना चाहते हैं यहाँ पे, तो एंटर की प्रेस की और कहाँ जाएंगे, पिक्चर्स के अंदर जाएंगे। जैसे हमारे पास जो भी कोई पिक्चर पड़ी है, जैसे ये हमारी पिक्चर पड़ी है, ये हमारा क्या है, एमएस वर्ड के अंदर फाइल और होम टैब के लिए हमने क्या लगाया था, हमारा थंबनेल बनाया था। इसको हम डबल क्लिक किया और ये देखो नीचे आ गया, तो एमएस वर्ड से रिलेटेड चीज़ आ गई। अब इसको देखो दोस्तों यहाँ से छोटा बड़ा आप कर सकते हो। ये देखो हमने दोस्तों यहाँ पे सेट कर दिया। फिर आप चाहो तो इसको इधर से भी छोटा कर सकते, ऐसे भी कर सकते हो, बढ़ा भी सकते हो।
फिर ये देखो ऊपर दोस्तों हमारे पास डिजाइन है, ये देखो बॉर्डर वगैरह है, जैसा भी आप लगाना चाहो इसका अट्रैक्टिव लुक देने के लिए। तो ये डिजाइन है, ये फॉर्मेट है हमारे पास। तो ये फॉर्मेट हम फॉर्मेट टैब के अंदर बड़ी बढ़िया तरीके से इसको हम फॉर्मेट टैब के अंदर समझेंगे दोस्तों। ये देखो कितना बढ़िया लग रहा है अब इसको। तो ये होता है हमारा क्या, पिक्चर होती है। फिर थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास क्या आता है, क्लिप आर्ट आता है। क्लिप आर्ट में क्या है, insert clip art into the document including drawing, movies, sound और stocks, photography to illustration a specific concept. तो दोस्तों ये हमें क्या करेगा, क्लिप आर्ट प्रोवाइड करवाएगा। देखो तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्लिप आर्ट के अंदर हमारे पास कुछ क्लिप्स हमें मिलेंगी। तो देखिए उसके लिए हम कुछ पहले यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे जैसे मैंने ये लिख दिया, ये दोस्तों किसके बारे में, ये टाइगर के बारे में। तो हम टाइगर के बारे में जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया, लिखने के बाद हम क्या चाहते हैं कि कुछ टाइगर के बारे में, जैसे हमने यहाँ पे टाइगर के बारे में लिख दिया, अब हम क्या चाहते हैं कि अब टाइगर की यहाँ पे पिक लग जाए या फोटो लग जाए, उसकी कोई क्लिप लग जाए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे जाते हैं सर्च में और यहाँ पे क्या लिखते हैं, tiger, T I G E R, tiger. Tiger लिखने के बाद कहाँ पे जाएंगे, गो। गो पे करते ही देखो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास टाइगर की क्लिप आ गई। अब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही देखो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास ये क्लिप आ गई। अब जैसे इसको आप बड़ा छोटा जो भी आप अपने अकॉर्डिंग करना चाहो इसको कर सकते हो। जैसे हमने टाइगर का पूरा पैराग्राफ टाइप किया और उसके नीचे टाइगर की इमेज लगा दी। तो ये आती है इमेजेस वगैरह यूज़ करने के लिए। जैसे आप यहाँ पे कंप्यूटर की यूज़ करना चाहो तो कंप्यूटर ही कर सकते हो, जैसे C O M P U T E R, computer की जैसे हमने कर ली। फिर उसके बाद में गो पे किया तो देखो कंप्यूटर का हमारे सामने आ गया, देखो कंप्यूटर की पिक है, ये जो लड़की है कंप्यूटर यूज़ कर रही है, देखो दोस्तों इस पर क्लिक करो, ये आ गई हमारे पास। इसको बड़ा छोटा आप कर सकते हो। मतलब आप अपने जो टेक्स्ट लिख रहे हो उनके अंदर कोई पिक्चर्स वगैरह इंसर्ट करनी है, कोई क्लिप वगैरह डालनी है, तो उसके लिए आप क्या करोगे दोस्तों, तो उसके लिए आप क्लिप आर्ट का यूज़ करोगे। इसको आप जैसे बॉर्डर वगैरह डाल सकते हो, यहाँ पर आप इसके अंदर जो भी आप इसके अंदर बॉर्डर डालना चाहो, देखो दोस्तों बॉर्डर आ गए। अब ये बॉर्डर डालना चाहो वो आ सकता है आपका, देखो ये इधर जो भी आपको अच्छा बॉर्डर लगे वो आप यहाँ से डाल सकते हो। ये आप कि हम फॉर्मेटिंग के अंदर करेंगे दोस्तों। अब हम देखो दोस्तों वापस हम किस पे जाते हैं, इंसर्ट पे जाते हैं और कहाँ जाएंगे, शेप के अंदर। तो इसको सबसे पहले हमें एक बार इसको कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया और डिलीट कर देते हैं एक बार इसको। फिर हम कहाँ जाते हैं, शेप्स के अंदर। शेप में क्या होता है दोस्तों, शेप लगभग आप सभी को यूज़ करना आता होगा। जैसे देखो अलग अलग डिजाइनें बनी बनाई डिजाइनें इनको हम यूज़ करते हैं। जैसे देखो यहाँ से मैंने स्टार ले लिया, फिर यहाँ से माउस की लेफ्ट की को प्रेस करके इसको देखो खींच लो नीचे, आपको जैसा चाहिए आप इसको ला सकते हो। फिर जैसे देखो यहाँ से आप डिजाइनें वगैरह लगा सकते हो, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया डिजाइन के लिए हम आप पूरा एक अलग से वीडियो तैयार करेंगे। और जैसे देखो आपको और कोई चाहिए, देखो डिजाइन है, जैसे ये डिजाइन चाहिए हमें, तो आप इसके ऊपर क्लिक करके इस शेप को आप यहाँ से ले सकते हो। देखो दोस्तों ये ले सकते हो। तो जो भी आपको शेप चाहिए वो आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग जो अपने यूज़ कर रहे हो, कोई टेक्स्ट वगैरह यूज़ करो या फिर कहीं कहीं पर आप कुछ इन इमेजेस की आपको ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। फिर उसके बाद में आता है हमारे पास क्या, स्मार्ट आर्ट। तो उसके लिए एक बार हम इसको डिलीट कर देते हैं।
और हम कहाँ जाते हैं, स्मार्ट आर्ट के ऊपर जाते हैं। देखो तो स्मार्ट आर्ट क्या होता है दोस्तों, insert a smart art graphic to visually communicate information. तो मतलब एक विजुअल तरीके से कम्युनिकेट करवाएगा आपको सूचनाओं से। देखिए दोस्तों इस पर हम क्लिक करते हैं, जैसे हमारे पास आता है ऑल आता है, लिस्ट आता है, प्रोसेस आता है, साइकिल आता है, हायरार्की का आता है, रिलेशन आता है, मैट्रिक्स आता है, पिरामिड आता है और पिक्चर आता है। तो इनमें से आप कोई भी एक उठा लो, जैसे समझने के लिए हमें हायरार्की को उठाते थे। बाकी ये दोस्तों आपके जो सब्जेक्ट होगा या आपका जो टॉपिक होगा उसके अकॉर्डिंग ये अलग अलग बनेंगे आपके चार्ट है, या आपके जो स्मार्ट आर्ट है ये अलग अलग बनेंगे उसके अंदर। तो देखो दोस्तों जैसे हमने इसके अंदर कौन सा उठाएंगे, जैसे हमने इसके अंदर ये उठा लिया और इसको ओके कर दिया, ये हमारा आ गया। अब हम इसके अंदर जैसे ऐड करते हैं, यहाँ पर हमने जैसे कंप्यूटर ऐड कर दिया, C O M P U T E R computer हो गया। अब हम क्या चाहते हैं, यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, जैसे इनके अंदर इनपुट लिख दिया, I N P U T input. फिर दूसरे के अंदर हमने क्या लिख दिया, आउटपुट लिख दिया, O U T P U T output. अब जैसे देखो दोस्तों हमारे पास इनपुट आउटपुट हो गया। अब हम क्या चाहते हैं, क्या कि हमारे पास स्टोरेज का और हो, तो अब हम क्या जाएंगे, देखो एड शेप पे क्लिक करेंगे। ये देखो दोस्तों एड शेप हो गया हमारे पास। यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, storage, S T O R A G E, storage हो गया हमारा। अब नीचे आते हैं, देखो इनपुट में हमारे पास क्या आता है, कीबोर्ड, और दूसरा इनपुट डिवाइस क्या हमारा, माउस। फिर हमारा आउटपुट डिवाइस क्या आता है, मॉनिटर, मॉनिटर हो गया। फिर दूसरा आउटपुट डिवाइस हमारे पास, अब देखो दोस्तों मॉनिटर हो गया। अब हमें एक आउटपुट डिवाइस और लेना चाहते हैं जैसे हम, तो कहाँ जाएंगे, एड शेप पे हमने क्लिक कर दिया, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, प्रिंटर लिख देंगे, जैसे प्रिंटर हो गया हमारा। फिर आप क्या चाहते हो कि स्टोरेज जो है इसके नीचे भी हमें क्या करना है, लिखना है। तो अब क्या करेंगे हम, एड शेप पे करेंगे तो इसके आगे बनेगा वो। अब हम क्या चाहते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और एड शेप के आगे देखो एरो का साइन है, इस पर क्लिक करते हैं और ये क्या बता रहा है, एड शेप आफ्टर बाद में, एड शेप बिफोर पहले, ना पहले भी नहीं है बाद में भी नहीं है। पहले दोस्तों कौन सा होगा, इधर होगा, बाद में इधर होगा। और फिर अबाउ, अबाउ का मतलब इससे ऊपर बनाना, ना ऊपर भी नहीं बनाना, तो कहाँ बनाना है, एड शेप बिलो, बिलो का मतलब उसके नीचे बनाना है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है add a shape one level below the selected shape. ये देखो दोस्तों नीचे बन गया। अब यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, जैसे हमारे पास स्टोरेज दो प्रकार के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, तो P R I M A R Y primary हो गया। अब हमें इसके साइड में एक और चाहिए, तो हम कहाँ जाएंगे, एड शेप पे जाएंगे और ये देखो दोस्तों यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे और आफ्टर बाद में कर दें इसके। तो देखो दोस्तों यहाँ आ गया। अब यहाँ पे हम क्या लिख दें, सेकेंडरी, सेकेंडरी हो गया हमारा। अब सेकेंडरी होने के बाद में देखो दोस्तों अब हम क्या चाहते हैं, इसको कलर देना चाहते हैं अलग अलग। देखो दोस्तों ये देखो अलग अलग कलर है हमारे पास, जो भी कलर आप देना चाहो वो दे सकते हो। यहाँ जैसे हमने ये चूज कर लिया, ये हो गया हमारा। अब हम क्या चाहते हैं, इसको एक डिजाइन देना चाहते हैं दोस्तों। देखो जैसे यहाँ से हमने क्लिक किया और ये अलग अलग डिजाइनें हैं हमारे पास। देखो दोस्तों ये रही डिजाइन, ये रही, ये देखो दोस्तों इधर ये रही हमारी डिजाइन। जो भी आपको अच्छी लगे डिजाइन वो आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे हमने ये डिजाइन यहाँ से चूज कर ली।
तो ये हो गया हमारा क्या, स्मार्ट आर्ट हो गया दोस्तों। देखिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं किसके पास, चार्ट के पास। तो चार्ट के लिए दोस्तों इसको हम क्या करते हैं, इसको कट कर देते हैं। देखिए दोस्तों अब हम चार्ट पे क्लिक करते हैं। चार्ट पे क्लिक करते ही देखो दोस्तों हमारे पास बहुत सारे डिजाइन के चार्ट हमारे सामने आ चुके हैं। जो भी चार्ट आपको चाहिए, कॉलम चाहिए, लाइन चाहिए, पाई चाहिए, बार या एरिया, जो भी आपको यहाँ से चाहिए उसको आप क्या करो, सिलेक्ट करो। जैसे हमें इनमें से कोई भी आप एक देख लो, जैसे हमें ये चाहिए तो हमने इसको क्या किया, सिलेक्ट किया और ओके कर लिया। ओके करते ही देखो दोस्तों हमारे पास ये चार्ट खुल गया, प्लस एक तरफ एक्सेल का पेज खुल गया है दोस्तों। आप इसके अंदर देखो दोस्तों, यहाँ पे एक्सेल के पेज में हम जो कुछ भी चेंजेस करेंगे वहाँ यहाँ चार्ट में होगा। तो चार्ट दोस्तों बनाया क्यों जाता है, चार्ट एक ग्राफिक रूप से उसको प्रॉब्लम्स को, जो ग्राफिक्स रूप से हमारी जो चीज़ें हैं उनको शो करने का काम करता है। देखो लाइंस के द्वारा उनको शो करेगा दोस्तों। देखो देखो यहाँ पे देखो दोस्तों लिखा हुआ सीरीज, तो देखो दोस्तों मैं इसको चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे जैसे मैं लिख देता हूँ ये हिंदी के मार्क्स हैं, और यहाँ पे मैं इंग्लिश के कर देता हूँ, यहाँ पे मैं मैथ के कर देता हूँ। फिर आगे जितना भी चाहो आप और भी ले सकते हो, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। वो जैसे आपने यहाँ पे क्या कर दिया, साइंस कर दिया। फिर देखो दोस्तों नीचे आपने जैसे इधर आपने कैटेगरी के अंदर क्या कर दिया, जैसे रवि कर दिया, फिर पूजा कर दिया, फिर नेहा कर दिया, फिर मनीष कर दिया, या आपने जो भी नाम थे वो लिख दिए। फिर यहाँ पे हमने मार्क्स किए, तो देखो हमने 88, 72, 54, 96, फिर देखो दोस्तों हमने यहाँ पे 54, 87, 86, 37, फिर हमने 59, 91, 93, 90, फिर देखो दोस्तों 59, 49, 3, 88, या सॉरी 58। ये देखो दोस्तों ये हमने बना दिया टेबल। देखो दोस्तों जैसे जैसे हमने टेबल बनाई थी इधर देखो दोस्तों इसके अंदर चलता है। अब एक बार हम इसको फुल पेज पे करके देखते हैं कि हमारा चार्ट कैसा बना है। ये देखिए दोस्तों जो जो हमने सब्जेक्ट लिखे थे वो सभी इधर मार्क कर रहा है उनको कि आपके अलग अलग कौन कौन सा कलर के कौन कौन से सब्जेक्ट हैं। देखो दोस्तों हिंदी के अंदर देखो दोस्तों ये रही हमारी, तो ये हमारी हिंदी की है, ये साइंस का है। फिर ये अगर जैसे हमसे पूछे कि भाई सबसे ज़्यादा नंबर किस सब्जेक्ट में है, तो ये सबसे ज़्यादा लंबी लाइन कौन सी है, ये है, ये किसकी है, साइंस की है। तो कि साइंस में नंबर आए किसके, रवि के आए सबसे ज़्यादा नंबर। तो इसके अंदर इन नाम के अकॉर्डिंग ये इन ग्राफ्स को, इनको चार्ट को चलाता है दोस्तों। अब देखो दोस्तों आगे दे इनके अंदर डिजाइन है, आप जो भी लगाना चाहो वो लगा सकते हो। देखो ये यहाँ से जो भी डिजाइन आप चूज करना चाहो कर सकते हो। यहाँ से और भी डिजाइन है देखो दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने जो भी डिजाइन है आपको चाहिए अलग अलग डिजाइन में आप ले सकते हो। देखिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, स्क्रीनशॉट आता है। तो स्क्रीनशॉट पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमें क्या कहेगा कि आप कोई भी स्क्रीन की एक फ़ोटो क्लिक करके उसको आप यहाँ इंसर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करते हैं हमारे पास क्या है, स्क्रीन क्लिपिंग की स्क्रीन की आप क्लिक करो, insert a picture of part of the screen into the file. तो देखिए दोस्तों जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये देखो दोस्तों वो नीचे चला गया। अभी हमारे पास आ गया कि अभी कह रहा है कि आप क्या करो, स्क्रीनशॉट लो। जैसे हमने यहाँ पे प्रेस करके माउस से इसको यहाँ तक खींच दिया। अब देखो दोस्तों छोड़ते ही यहाँ पे इंसर्ट हो गई, मतलब हाथों हाथ उसकी वहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर के उसको यहाँ ऐड कर देगा। इसको आप अपने हिसाब से देखो छोटा बड़ा इसको आप एडजस्ट कर सकते हो, जैसे यहाँ इस तरफ कर दिया या फिर और इसको थोड़ा बड़ा कर दिया, जैसे यहाँ से नीचे खींच लिया इसको, ये आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हो। तो ये जो हमारा इसको फिर आप जैसे देखो आप इसको बॉर्डर भी दे सकते हो, जैसे बॉर्डर देते साइज बड़ी हो गई तो वो नीचे चला गया, तो हम देखो इसकी साइज को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, इधर से कर देते हैं। ये देखो दोस्तों यहाँ पे सेट हो गया, तो एक अट्रैक्टिव लुक लगेगा इसका। तो ये होता है हमारा क्या, स्क्रीनशॉट होता है दोस्तों। देखिए दोस्तों अब आगे चलते हैं तो हमारे पास क्या आता है, लिंक आता है। लिंक में सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, हाइपर लिंक आता है। हाइपर लिंक क्या होता है दोस्तों, हाइपर लिंक की शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल प्लस के होती है। देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, create a link to a web page, a picture comma an email address और ए प्रोग्राम। हाइपरलिंक दोस्तों किसी भी पेज का या ऑडियो का या वीडियो का या फिर किसी इमेज का एक लिंक तैयार करके देता है हमें, और वो लिंक यहाँ पर हम कहीं पर भी उसको इंसर्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों जैसे मुझे यहाँ पर कोई पहले से बनाई गई कोई फाइल का लिंक इंसर्ट करवाना है, तो जैसे मैं यहाँ से एंटर प्रेस करके यहाँ इस लाइन में हमें कोई लिंक एंटर करवाना है, तो क्या करते हैं, हाइपरलिंक पर जाते हैं। जैसे देखो दोस्तों हमारे पास जैसे ये पड़ा कोई पेपर है, इसका लिंक हमें यहाँ डालना है, तो जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया और ओके कर दिया, तो ये देखो दोस्तों वो फाइल थी उसका यहाँ पे क्या तैयार हो गया, लिंक तैयार हो। मतलब हाइपरलिंक क्या करता है, एक उस फाइल का एक लिंक तैयार करके देगा जो यहाँ पर आ जाएगा। फिर हमें देखो दोस्तों यहाँ पर हमें कोई वीडियो का लिंक डालना है, जैसे नीचे वाली लाइन में यहाँ पे, तो यहाँ गए, अब हम कहाँ जाते हैं, हाइपरलिंक पे। जैसे हाइपरलिंक से हम कहाँ जाते हैं, डेस्कटॉप पे चले जाते हैं। यहाँ से कोई भी अगर फाइल आपको चाहिए तो यहाँ से हम उस फाइल को उठा लेंगे। तो दोस्तों देखो जैसे यहाँ पे हमारी कोई भी हमें फाइल मिलती है, जैसे ये हमें फाइल मिली, ये हमारी वीडियो फाइल है, इस वीडियो फाइल को हमने यहाँ से क्लिक किया और ओके प्रेस कर दिया। तो देखो दोस्तों इसका भी एम पी फोर है, इसका एक्सटेंशन नेम दिखा रहा है, इसका एक्सटेंशन नेम दिखा रहा था आपको डॉट डी ओ सी एक्स, जो किसका होता है, एम एस वर्ड का होता है। डॉट एम पी फोर किसी वीडियो फाइल का होता है। तो अब देखो दोस्तों इसको जैसे हमने यहाँ से यहाँ तक पढ़ा, फिर हम इसको देखना चाहते हैं तो क्या करेंगे इसके लिए, इसके लिए आप डायरेक्ट तो अब इसको ओपन कर नहीं सकते हो, तो इसके लिए देखो यहाँ पे जाते क्या रहा आप ऊपर आपके कंट्रोल प्लस क्लिक से आप इस लिंक के को फॉलो कर सकते हो। तो जैसे हमने यहाँ पे कंट्रोल प्रेस किया, अब देखो दोस्तों माउस का साइन चेंज हो गया। अब जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं ये हमारे पास मैसेज आता है कि आप do you want to continue, आप कंटिन्यू करना चाहते हो, यस। ये देखो दोस्तों हमारा कोई पेपर बनाया हुआ था वो ये देखो यहाँ खुल के आ गया पूरा, ये होता है लिंक। अब देखो दोस्तों, अब देखो दोस्तों जैसे हम दूसरे लिंक पे जाते हैं तो यहाँ पे हमने कंट्रोल प्रेस किया और इस माउस से यहाँ पे क्लिक कर दिया। ये देखो दोस्तों नीचे हमारे पास खुल के आ गए।
दोस्तों R K Educational यूट्यूब चैनल में मैं राजेंद्र भास्कर।
तो ये जो हमने स्टार्टिंग में फाइल टैब का जो वीडियो बनाया था उसका लिंक हमने यहाँ पे डाल दिया। तो ये होता है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक का मतलब उस पेज के अंदर कुछ फाइलों के लिंक डालेगा, वो उन फाइलों को नहीं डालेगा, यहाँ पे उन फाइलों के लिंक को डालेगा जिससे हमें उनको चेक कर सकते हैं। अब देखो दोस्तों नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं हम, तो हमारे पास क्या आता है, बुक मार्क। इसमें क्या होता है दोस्तों, बुक मार्क में जैसे हमने बुक को मार्क कर रहे हैं, मतलब एक बुक रीडिंग कर रहे हैं, जैसे ये हमारी एक बुक है, इसकी हम रीडिंग कर रहे हैं और यहाँ तक हमने रीडिंग करते हुए आ गए और उसके बाद में हमने यहाँ पर उसको छोड़ दिया, या फिर हमें कोई काम हो गया, फिर हम यहाँ से चले गए, तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ जैसे हम पेन लगाते के रखते हैं बुक के अंदर, या फिर कुछ और हम पॉइंट लगाते हैं, या फिर कोई पेन से वहाँ पे निशान करते हैं ताकि वहाँ से आगे हम पढ़ ले आगे। तो कंप्यूटर में क्या करेंगे, एमएस वर्ड में, एमएस वर्ड में यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और कहाँ पे जाएंगे, बुक मार्क पे जाएंगे। और ये आपको नाम पूछ रहा है कि कौन सी जगह पर आपने बुक मार्क किया था, या फिर जो बुक मार्क किया था उसका कोई नाम डालना चाह रहे हो, तो जैसे हमने डा-, नाम डाल दिया first point, P O I N T point. देखिए देखो दोस्तों, जैसे ही आप एंटर करने की कोशिश करोगे यहाँ पे नहीं होगा आपसे। कारण है दोस्तों क्योंकि यहाँ पे हम नंबर में नहीं लगा सकते, क्योंकि हम नंबरिंग नहीं डाल सकते यहाँ पे, ओनली अल्फाबेट यूज करने होंगे आपको। जैसे स्पेस नहीं डाल सकते इसके, ना तो स्पेस डाल सकते हैं और ना ही नंबरिंग डाल सकते हैं इसमें। इसको ऐड कर दिया हमने, ये ऐड हो गया। फिर यहाँ पे आए हम, जैसे यहाँ पर आके भी हमने छोड़ दिया तो यहाँ भी हमने क्या लगा दिया, बुक बुक मार्क लगा दिया, और क्या होगा, सेकंड को ऐड कर दिया। फिर यहाँ पे जैसे हमने, जैसे यहाँ पर फिर हमने किसको किया, जैसे यहाँ पर अब हमने किसको किया, बुक मार्क पे गए और यहाँ से हमने किसको ऐड कर दिया, थर्ड को ऐड कर दिया। ये लो दोस्तों, अब आप करोगे अब हुआ क्या, अब देखो दोस्तों जैसे हमने यहाँ पर आ गए, अब हम अब हम दोबारा इस पेज को खोलते हैं या बुक को खोलते हैं, फिर हम एक देखते हैं कि हमने सबसे पहले कहाँ छोड़ा था, हमें याद नहीं रहता कि बड़े डॉक्यूमेंट थे, हमने कहाँ कहाँ वो बुक मार्क लगाया था। अब हमें याद नहीं है तो हम कहाँ जाएंगे, बुक मार्क में जाएंगे। और देखो दोस्तों फर्स्ट बुक मार्क हमने कब लगाया था, फर्स्ट पे क्लिक किया और गो टू पे क्लिक किया। देखो दोस्तों कर्सर आ गया यहाँ पे हमारा। फिर सेकंड, सेकंड पे क्लिक किया और गो टू पे किया, तो दोस्तों देखो सेकंड हमारा कहाँ गया, ये देखो ये रहा हमारा। तो बुक मार्क के अंदर क्या होता है दोस्तों, बुक मार्क के अंदर जब हम किसी बुक को रीड कर रहे हैं तो वहाँ जहाँ पर हम उस बुक को रीड आउट करना, वो रीड करना छोड़ते हैं, तो वहाँ पर एक बुक मार्क लगा देता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमने बुक को कहाँ पे रीड करना छोड़ा था। देखिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं क्रॉस रेफरेंस। देखिए दोस्तों कुछ यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ, जैसे सबसे पहले हमने कंप्यूटर टाइप कर दिया, फिर हम दूसरे पेज पे जाते हैं तो ब्लैंक पेज ले लेते हैं, फिर वहाँ पे हम क्या करते हैं स्टोरेज कर देते हैं, S T O R A G storage कर दिया। फिर वहाँ भी हम पेज को क्या कर देते हैं, ब्लैंक पेज ले लेते हैं। वहाँ पे हम क्या करते हैं, जैसे हमने सॉफ्टवेयर कर दिया, सॉफ्टवेयर कर दिया, फिर वहाँ हम नया पेज लेते हैं और क्या करते हैं, जैसे हमने इनपुट ले लिया, फिर हम क्या करते हैं वापस नया पेज लेते हैं और क्या करते हैं आउटपुट कर देते हैं, आउटपुट कर दिया। फिर हम नया पेज लेते हैं और उसमें क्या देखते हैं, जैसे डॉक्यूमेंट, ये हमारे जितने डॉक्यूमेंट बन गए, ये मान के चलो ये हमारे सभी क्या थे, डॉक्यूमेंट थे। अब हम इनकी क्या करते हैं, डिटेल लेते हैं, D O C U M E N T document detail, T E T A I L S details. अब देखिए दोस्तों अब ये जो सभी डॉक्यूमेंट है ना, इनके अंदर हम कुछ एक, जैसे आप टाइप करना चाहो तो कुछ टाइप कर दो। जैसे यहाँ पे हमने एंटर प्रेस किया और यहाँ पे इक्वल और R A N D rand और ये कर दिया। इसको एक बार हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं दोस्तों, ताकि ये हर पेज के लिए हमें बार बार नहीं लिखना पड़ेगा। और ये एंटर प्रेस किया, अब सेकंड पेज में आए और यहाँ पर हमने इसको कंट्रोल we किया, फिर थर्ड पेज में आए, कंट्रोल we किया, यहाँ आए, यहाँ भी हमने क्या किया, कंट्रोल we किया, यहाँ भी हमने क्या कर दिया, कंट्रोल we कर दिया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, अब हम इन सभी को जो हमारे ऊपर हमने जो ये मेन हेडिंग्स लगाई हैं, इनको हम क्या करते हैं, एक हेडिंग का रूप दे देते हैं। जैसे Home टैब पे, जैसे Home टैब पे गए और यहाँ से हमने हेडिंग टू कर दिया इसको, यहाँ गए, इसको भी क्या किया, हेडिंग टू कर दिया, यहाँ गए और इसको भी हमने क्या कर दिया, हेडिंग टू कर दिया, और यहाँ गए, इसको भी हमने क्या किया, हेडिंग टू कर दिया, और ये लास्ट था हमारा, इसको भी क्या कर दिया हमने, हेडिंग टू कर दिया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, अब हम आगे क्या करते हैं, अब हमें क्रॉस रेफरेंस क्या बताता है वो देखिए दोस्तों। क्रॉस रेफरेंस हमें क्या बताएगा कि आपने किस टाइप का डॉक्यूमेंट था आपका यहाँ पे, तो हमने क्या किया, हेडिंग टाइप के लिए हमने रेफरेंस में किसको यूज करेंगे, हेडिंग को यूज करेंगे रेफरेंस के लिए। हेडिंग लेने के बाद में हमारे पास कौन सी हेडिंग आ रही है, देखो ये आ गई। तो एक बार देखिए दोस्तों, हम इन हेडिंग को यहाँ लाना चाह रहे हैं एक बार, सभी हेडिंग को। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया और इस पे गए और सबसे पहले हम किसको लेंगे, कंप्यूटर हेडिंग को इंसर्ट करवा देते हैं। ये देखो दोस्तों यहाँ आ गई, फिर यहाँ पे एंटर प्रेस किया, नीचे वाली लाइन में आ गए, यहाँ पे स्टोरेज हेडिंग को ले लिया हमने, फिर यहाँ क्लिक किया और नीचे वाली लाइन में आ गए, सॉफ्टवेयर को ले लिया। फिर देखिए दोस्तों उसके बाद में हमारे पास इनपुट आ गया, फिर उसके बाद में हमारे पास आउटपुट आ गया। ये देखिए दोस्तों, ये हमारे क्या हो गई, हेडिंग हो चुकी। अब हम क्या चाहते हैं, इन हेडिंग के आगे इनके पेज नंबर और लगा दें कि ये हेडिंग कौन से पेज नंबर पे है, क्रॉस रेफरेंस पे और कंप्यूटर हेडिंग है, इसका हम क्या करते हैं, यहाँ से पेज नंबर ले लेते हैं। और ये देखो पेज नंबर पे क्या पेज नंबर आ गया उसका वन। फिर हम नीचे वाले पे आते हैं और यहाँ भी हम किसका लगाए, स्टोरेज का भी पेज नंबर हम इंसर्ट करवा देते हैं, टू पेज पे है। फिर हम सॉफ्टवेयर पे आते हैं और सॉफ्टवेयर का क्या करते हैं, पेज नंबर डाल देते हैं। ये देखो सॉफ्टवेयर पे क्लिक किया और इंसर्ट किया, थ्री आ गया। फिर हम इनपुट पे आते हैं, इनपुट का पेज नंबर लगाते हैं, ये देखो दोस्तों नंबर चार आ गया। फिर हम आउटपुट पे आते हैं और आउटपुट का पेज नंबर लगाते हैं, वो हमारा कौन सा हो गया, पेज नंबर फाइव हो गया। अब इसको हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं। अब ये दोस्तों देखो हमने ये क्यों लगाए हैं, ये हमने जैसे हमारी काफ़ी बड़ी बुक हो गई थी, उसके अंदर हमने यहाँ पे क्रॉस रेफरेंस इसलिए लगा दिए ताकि जिस भी पेज पे जाना है, जिस भी हेडिंग पे हमें जाना है, ये ऑटोमेटिक हमें खुद लेके जाएगा। कौन, क्रॉस रेफरेंस लेके जाएगा। जैसे मुझे सॉफ्टवेयर पेज पे जाना है तो देखो इस पे क्या गया, current document control plus click to follow link, कि आपको कंट्रोल के साथ क्या करना है, माउस से क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ कंट्रोल की देखो प्रेस कर रहा हूँ, जैसे ही मैं प्रेस करूंगा इसका माउस का आइकन चेंज हो जाएगा, देखना ये देखो चेंज हो गया, हाथ का साइन आ गया। अब मैं इसको प्रेस करता हूँ, ये देखो दोस्तों सॉफ्टवेयर पे पहुंच गए। अब देखो वापस हम वहां जाते हैं, और जैसे हमें किस पे जाना है, कंप्यूटर हेडिंग पे जाना है, तो कंट्रोल के साथ हमने किसको प्रेस करें, माउस को, तो ये हम कहाँ पहुँच गए, कंप्यूटर हेडिंग पे पहुँच गए। तो इस तरीके से क्या यूज होता है हमारा, क्रॉस रेफरेंस यूज होता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों हम ज़्यादा इनको डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे यहाँ पे, क्योंकि हमारा वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम इनको जितना हो सके उतना इनको क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपके दिक्कत ना आए। अगर फिर भी आपको किसी में प्रॉब्लम लगे तो आप कमेंट में अलग से लगा सकते, इसमें कमेंट डाल सकते हो कि इस टॉपिक पे हमें और वीडियो चाहिए, तो उसके ऊपर और अलग से वीडियो तैयार हो जाएगा। देखिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, हेडर एंड फुटर आता है। हेडर एंड फुटर में क्या आता है, आपका हेडर आता है, फुटर आता है, पेज नंबर आता है। तो देखो इनको यूज करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम कुछ पैराग्राफ टाइप करवा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों equal R A N D rand, और इसके अंदर हम कितने लिख लें, जैसे हमने ट्वेंटी पैराग्राफ ले लेते हैं, और ये हमने ब्रैकेट क्लोज किया और एंटर की दबाई हमने। ट्वेंटी पैराग्राफ आए हैं और पेज कितने हैं हमारे पास, फोर पेज आए हैं टोटल, और वो ब्लैंक है तो इसको हम हटा देते हैं। देखो ये लो, अब हमारे पास टोटल कितने हैं, थ्री पेज हैं। तो देखिए दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम वापस ऊपर चलते हैं और क्या करेंगे, सबसे पहले हेडर को यूज करेंगे। हेडर पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते देखो हमारे पास अलग अलग टाइप की हेडिंग आ चुकी है। देखो आपको ऊपर लेनी है, या देखो आपको ऊपर लेनी है हेडिंग अल्फाबेट के अंदर लेनी है, या ब्लैंक थ्री कॉलम्स लेने हैं आपको, या फिर ब्लैंक लेना है। देखो अलग अलग आपके पास है, जो भी आपको हेडिंग चाहिए। जैसे हमें ये हेडिंग चाहिए तो हमने यहाँ पे क्या ले लिया, ये हेडर यहाँ से ये निकाल दिया। अब यहाँ से आपको जो भी टाइटल देना हो, जैसे हमने क्या दिया, C O M P U T E R, जैसे हमने कंप्यूटर दे दिया टाइटल। ये देखो दोस्तों अब हमारा हेडर क्या हो चुका, कंप्यूटर हो चुका। देखिए हर पेज के अंदर ऊपर हमारा हेडर रहेगा टाइटल के तौर पे। देखो हो गया दोस्तों, ये था हमारा क्या हेडर। इसको हम हेडिंग वगैरह लगाने के लिए या फिर हमें टाइटल लगाने के लिए इसका यूज करते हैं। किसका, हेडर का। अब देखिए दोस्तों आगे हम चलते हैं, फुटर आता है हमारा। फुटर क्या होता है, जो पेज के नीचे लगाया जाता है। पेज के नीचे हम चाहे पेज नंबर लगाओ या फिर कुछ लिखना हो पेज के नीचे, तो वो चीज़ें हम यहाँ पे करते हैं। देखिए जैसे हम यहाँ पे ये लेते हैं, एनुअल को लेते हैं और देखो लेफ्ट साइड के अंदर वन लिखा हुआ है इसमें, इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये देखो दोस्तों सभी पेज के ऊपर यहाँ देखो सब पेज के नीचे नंबरिंग आ चुकी है, number one page, number two page, number three page, जहाँ तक भी आप जाओगे हर पेज के नीचे आपको नंबरिंग दे देगा, जिससे पेज की नंबरिंग हो गई। फिर उसके बाद में देखो हमारे पास क्या आता है, पेज नंबर। तो पेज नंबर के अंदर देखो सबसे पहला क्या है, टॉप पेज, मतलब पेज के सबसे ऊपर आपको पेज नंबर शो करेगा। ये कौन सा है, लेफ्ट साइड के अंदर है, ये सेंटर के अंदर है, ये राइट में है, ये लेफ्ट में वन लिख करके फिर देखो पेज लिख रहा है आगे, ये राइट में पेज लिख करके वन लिख रहा है, ये क्या लिख रहा है वन ऑफ वन की वन पेज है, इसमें क्या वन है। देखो इस पर क्लिक करते हैं, जैसे देखो दोस्तों हम करते थे क्या गया कि पेज कितने हैं, टोटल फोर हैं, और ये पेज कौन सा है, वन पेज है। फिर उसके बाद में देखो दोस्तों इसी के अंदर और आगे बढ़ते हैं पेज नंबर के अंदर हम, तो पेज नंबर के अंदर देखो बॉटम आ गया हमारा कि पेज के नीचे लगाना है। फिर पेज के नीचे में देखो दोस्तों हमारे पास देखो सेंटर में आ रहा है, जो भी आपको चाहिए, जैसे ये, ये चाहिए मैं राइट के अंदर, तो ये देखो दोस्तों राइट के अंदर आ गया। फिर आगे बढ़ते हैं हम, हमारे पास क्या आता है, देखो पेज मार्जिन आगे, कि पेज का मार्जिन सेट करेगा। देखो ये आता हमारे का पेज के मार्जिन के अंदर लिखेगा। देखो अब हम क्या करते हैं, इस पे जाते हैं और देखो करंट पोजीशन चेक करनी है हमें। तो एक बार हम जैसे कौन से पेज पे हम, इस पेज पे कौन से थर्ड पेज के ऊपर हैं अभी हम, तो थर्ड पेज पे हैं तो चलो हमें तो पता है, लेकिन हमें ये सोच के चलो कि हमें पता ही नहीं है कि कौन से पेज के ऊपर हम। तो देखो हम कहाँ है, करंट पोजीशन पे। करंट पोजीशन पे क्या आएगा, ये पेज का नंबर बताएगा हमें। जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करते इसने क्या दे दिया, थर्ड, कि आप थर्ड नंबर पेज पे हो, या फिर आपको ये अच्छा नहीं लगा तो आप दूसरा भी है हमारे पास। देखो page number, current position, current position में क्या दिखेगा, पेज नंबर, ये देखो ये रहा, कि हमने क्या गया पेज नंबर थ्री है। इनके ऊपर वालों में कहीं पर भी नहीं लिखेगा, जिस पोजीशन में हम हैं उसी पोजीशन में आपको पेज नंबर शो करवाएगा कि आपको ये नहीं पता ये कौन सा पेज चल रहा है अपना। आगे बढ़ते हैं तो क्या है हमारे पास, फॉर्मेट पेज नंबर, कि पेज नंबर का जो फॉर्मेट है उसको आप कैसे चेंज कर सकते हो। देखो दोस्तों यहाँ पर जाते हैं नंबर फॉर्मेट। नंबर फॉर्मेट मतलब आप उस पेज नंबर के फॉर्मेट है उसको आप नंबर में लेने चाह रहे हो पेज नंबरों को, या फिर माइनस में नंबर ले रहे हो, या फिर स्मॉल लेटर्स ले रहे हो, या कैपिटल लेटर्स ले रहे हो, या फिर रोमन संख्याएं आप यूज कर रहे हो। जैसे हमें कैपिटल लेटर्स ले लिया, ले लिया, फिर उसके बाद में हमने ओके किया। अब देखो दोस्तों हम सभी का पेज नंबर जैसे हम बॉटम के अंदर लगा रहे हैं और सभी के अंदर देखो सेंटर के अंदर यहाँ पे लगा देते हैं। तो देखो दोस्तों सी बी, अब अल्फाबेट के अंदर आएगी, कैपिटल लेटर्स आएंगे हमारे यहाँ पे पेज नंबर में। वन टू थ्री की जगह क्या आएंगे, कैपिटल लेटर्स आएंगे दोस्तों। और उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, क्या रिमूव पेज नंबर, कि जो पेज नंबर हमने लगाए उनको क्या कर देगा, रिमूव कर दिया। देखो दोस्तों ये कर दिया हमारा। देखिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास टेक्स्ट ब्लॉक के अंदर क्या आता है, टेक्स्ट बॉक्स आता है। टेक्स्ट बॉक्स पे देखो क्या लिखा हुआ है, insert pre formatted text boxes, मतलब आपके अंदर आप क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो पहले से फॉर्मेट किए हुए टेक्स्ट बॉक्स को, मतलब पहले से बने हुए टेक्स्ट बॉक्स को आप इंसर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों एक बार इसको कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया हमने और डिलीट की प्रेस की। अब डिलीट की प्रेस करने के बाद में देखो हम कहाँ जाते हैं, टेक्स्ट बॉक्स पे जाते हैं और इस एरो पे क्लिक करते हैं। फिर हमारे पास देखो अलग अलग बॉक्सेज आए हुए हैं, जो भी बॉक्स आपको चाहिए आप यहाँ से ले सकते हो। जैसे हमने ये बॉक्स को उठा लिया यहाँ से, और ये उठा के आप इसके अंदर जो कुछ भी आप अपना टाइप करना चाहो वो भी कर सकते हो दोस्तों। जो भी देखो इस बॉक्स से बाहर नहीं जाएगा डाटा हमारा। जैसे जैसे हम लिख रहे हैं बॉक्स की साइज देखो ऑटोमेटिक बढ़ती जा रही है देखो। फिर आप दोस्तों आप चाहते हो कि नहीं हमें ये बॉक्स यहाँ नहीं, थोड़ा सा इसको बीच में लाना, तो देखो इसको ड्रैग, माउस को ड्रैग करके यहाँ पे ला सकते हो आप। देखो इधर भी लेके जा सकते हो, जहां पे आपको चाहिए आप इसको एडजस्ट कर सकते हो आप इसको। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं इसी के अंदर, तो देखो इसी के अंदर टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हमारे पास दूसरा ऑप्शन एक और भी आता है, ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स। क्या आप इस बॉक्स को, आप टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ भी कर सकते हो। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं और देखो माउस से हम यहाँ पे अपना टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, देखो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, क्विक पार्ट। क्विक पार्ट क्या होता है दोस्तों, ये क्या होता है क्विक पार्ट। क्विक पार्ट आपका मिनटों का काम या घंटों का काम सेकंडों के अंदर करवाता है। वो कैसे करवाता है दोस्तों, वो हम देखते हैं। जैसे, जैसे देखो दोस्तों आपने यहाँ पे इक्वल और R A N D rand shift nine और ज़ीरो प्रेस किया और आपने एंटर की प्रेस की। हमारे पास तीन पैराग्राफ आ गए। अब जैसे हमने इन पैराग्राफ्स की हमें बार बार जरूरत पड़ रही है, नॉर्मली आप इसको कॉपी करते हो फिर वहां पे पेस्ट करते हो, लेकिन दोस्तों कई बार अगर ऐसा होता है कि यहां से आपने इसको डिलीट कर दिया, फिर आप इसको कॉपी कहां से करोगे, कॉपी कर ही नहीं पाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों MS Word के अंदर एक ऑप्शन और आया है और वो कौन सा है, क्विक पार्ट। तो उसके लिए देखो दोस्तों मैं आपको बताता हूं। देखो पहले इसको क्या करो, सिलेक्ट कर लिया हमने। सिलेक्ट करने के बाद हम कहाँ जाएंगे, क्विक पार्ट के इस डाउन एरो के ऊपर जाएंगे और यहाँ से हम किस पे क्लिक करेंगे, save selection to quick part gallery. तो यहाँ पर हमने क्लिक किया, ये हमसे नाम पूछ रहा है कि आप किस नाम से इसको यहाँ पे सेव कर रहे हो। तो जैसे हमने माई के नाम से यहाँ पे सेव कर दिया। फिर गैलरी, जैसे हमारी फ़ोन की गैलरी होती है जहाँ पे हमारी फोटोज वगैरह सेव होती हैं, तो वो पूछ रहा है कि आपको कहाँ सेव करना है, इक्वेशन में करना है, हेडर फुटर में करना है या फिर पेज नंबर में करना है। तो हमें किस में रखना है, क्विक पार्ट के अंदर ही रखना उसको। तो इसलिए हमने इसको चेंज नहीं किया, ऐसा कैसा छोड़ दिया और हम इसको क्या करते हैं, ओके कर देते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, जैसे हमने और कुछ यहाँ पे टाइप किया, जैसे my name is X Y Z जो भी है वो हमने टाइप कर दिया। अब हम क्या चाहते हैं, इसको भी हम क्विक पार्ट के अंदर एंटर कर दें। तो यहाँ पर जाएंगे save selection to quick part gallery और यहाँ पर हमने इसका क्या लिखा, केवल एम लिख दिया हमने और ये हमने ओके कर दिया। अब देखो दोस्तों, अब जैसे हमने ये पूरे हमारा पास, जैसे अब कॉपी को यूज करते हो तो इसको कॉपी कर लेते हो। अब जैसे ये हमारे पास डिलीट हो गया पूरा डाटा, अब हमें क्या चाहिए, इसको डाटा और दोबारा चाहिए। तो दोबारा चाहिए तो हम किसको यूज करेंगे, यहां पर जाएंगे और कहां पे जाएंगे, या तो ये रहा हमारा डाटा, क्लिक करते ही आ गया। फिर दूसरा हमारा ये रहा, ये भी आ गया। फिर हम चाहते हो कि ऐसे नहीं, हम इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, तो देखो दोस्तों आपने इस तीनों पैराग्राफ को किस नाम से सेव किया था, माई के नाम से। तो यहाँ माई लिखो और क्या करो, एफ थ्री की प्रेस करो कीबोर्ड से, तो ये ऑटोमेटिक आ जाता है। अब दोस्तों आपके सामने समस्या ये आएगी कि क्विक पार्ट में हमने ये बना दिया, इसको डिलीट कैसे करें, हमें चाहिए नहीं, अब इसको कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो आप क्या करोगे, इसके लिए आप कहाँ जाओगे, बिल्डिंग ब्लॉक ऑर्गेनाइजर के ऊपर क्लिक करोगे। फिर यहाँ पे दोस्तों जो दिए हुए हैं आपको ये लिस्ट, इसके अंदर से दोस्तों केवल आपको उन्हीं दोनों नामों को जिस नाम से हमने उनको सेव किया था वो नाम ही ढूंढकर उन्हीं को डिलीट करना है, सभी को नहीं करना हमें। दोस्तों ये हमें मिल गया माई, इसको हमने सेलेक्ट किया और डिलीट किया और इसको हमने are you sure you want to delete the selected building block, yes हमने इसको। फिर हमारे पास क्या है, एम डिलीट और यस। अब ये परमानेंट इससे डिलीट हो गई। अब हम इसको क्लोज कर देते हैं दोस्तों। अब देखो, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमारे पास क्या आता है, वर्ड आर्ट आता है। वर्ड आर्ट पे क्लिक करते हैं, insert decorative text in your document, मतलब डेकोरेटिव टेक्स्ट आप इंसर्ट कर सकते हो। जैसे आप इस पे क्लिक किया आपने, जैसे हमने ये उठा लिया, इस टाइप के हमें चाहिए, तो आप यहाँ पे जैसे मैंने मेरा नाम लिख दिया यहाँ पे, जैसे R A J E N D R A, जैसे मैंने ये लिख दिया, ये डेकोरेट कर दिया इसने, इसको सजा दिया पहले से। देखो इसको आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा देखो आप कर सकते हो। जैसे ये कर दिया हमने, फिर इसको हमने सिलेक्ट करके हम Home टैब पे जाके इसको क्या करेंगे, इसकी साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। देखो दोस्तों ये कर सकते हैं। ड्रॉप कैप पे जाते हैं। ड्रॉप कैप के लिए हम क्या करते हैं, कुछ लिख लेते हैं यहाँ पे, equal R A N D rand और शिफ्ट नाइन और जीरो प्रेस किया और एंटर की हमने, सॉरी एंटर की हमने प्रेस की। देखो ये देखो हमारे पास आ गए। अब हम क्या चाहते हैं, माउस से यहाँ क्लिक करते हैं और अब देखो ड्रॉप कैप काम करने लग गया। अब इस पर क्लिक करते हैं, देखो create a large capital letter at the beginning of a paragraph. क्या करें, क्रिएट करेगा लार्ज कैपिटल अक्षर, मतलब कैपिटल के अंदर कन्वर्ट करके उसको बड़ा अक्षर लिखेगा। कहां पे, beginning of a paragraph, paragraph का पहला जो अक्षर है उसको कैपिटल करके लिखेगा दोस्तों। तो इस पे हम क्लिक करते हैं, देखो यहाँ पे ये ड्रॉप्ड कर दिया हमने। देखो पहला अक्षर ओ था तो ओ को देखो इसने कैपिटल किया और तीन लाइनों के अंदर इसको लाता है। ये लाइनें हम बढ़ा भी सकते हैं, जैसे फोर लाइन के अंदर भी ला सकते हैं, इसको फाइव में भी ला सकते हैं, वो हम अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं बाद में। तो यहाँ पे ये हो गया। अब देखो यहाँ से हम ड्रॉप कैप पे जाते हैं और देखो इस पे लाते हैं, ये स्टार्टिंग के अंदर लेके चला जाएगा, ये थोड़ा आगे कर देगा। ये दोनों आगे पीछे खिसकाने के लिए इसको यूज होते हैं। फिर आप कहोगे ड्रॉप कैप के ये ऑप्शन क्या है, तो यहाँ पे जाते हैं, देखो लाइन टू ड्रॉ, कि लाइन कितनी लाइन ड्रॉ करने के लिए कह रहा है ये कि आप केवल तीन लाइन, तो हमें यहाँ पे देखो हमने सिक्स लाइनें कर दी, तो देखो सिक्स करके ओके, देखो दोस्तों सिक्स लाइनें आ गई, वन टू थ्री फोर, देखो वन टू थ्री फोर और फाइव, और सिक्स लाइन थी नहीं क्योंकि फाइव लाइन का पैराग्राफ था, इसलिए इसने ये कर दी। अब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास क्या था, सिग्नेचर लाइन, तो उसके लिए एक बार हम इसको वापस कर देते हैं, देखो नॉर्मल में कन्वर्ट कर दिया। अब देखो सिग्नेचर लाइन पे हम क्लिक करते हैं तो ये हमें क्या देता है, insert a signature line that specify the individual whose must sign. कि आप क्या करो कि जैसे हमने कोई एप्लीकेशन वगैरह बनाई है, कोई डॉक्यूमेंट बनाया जिसपे नीचे किसी की सिग्नेचर चाहिए हमें, तो उसके लिए हमें क्या करेंगे, सिग्नेचर लाइन को हम लेंगे। तो उसमें क्या है, जिसके सजेस्टेड साइनर, जिसके साइन होने हैं उसके या नाम यहाँ पे हम लिखेंगे। जैसे मैंने लिख दिया R A J E N D R A, जैसे मैंने ये दे दिया। फिर क्या करा है, सजेस्टेड साइनर टाइटल, जैसे उसका फॉर एग्जांपल उसका मैनेजर, जैसे मतलब उसका डेजिग्नेशन देना हमें यहाँ पे, तो डेजिग्नेशन में मैंने क्या कर दिया, T E A C H E R, जैसे मैंने टीचर कर दिया। फिर यहाँ पे उसकी ईमेल आईडी तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं हमें, तो ये देखो ये मैंने ओके और ओके कर दिया। तो ये देखो दोस्तों अब नीचे आ गया। अब इसको आप देखो अपने अकॉर्डिंग आप इसको किधर भी ले जा सकते हो। अब आप इसको किधर भी लेके जा सकते हो, ये देखो आगे जा सकते हो, नीचे भी ला सकते हो इसको। देखो यहाँ पे जो साइन करने वाला वो सिग्नेचर कर देगा। ठीक है दोस्तों, उसके आगे बढ़ते हमारे पास क्या आता है, डेट एंड टाइम। क्या करा है, insert date and time, insert the current date और time into the current document. जो करंट डॉक्यूमेंट में हम हैं वहां पे डेट एंड टाइम को शो करेगा। तो देखो इस पे हम क्लिक करते हैं, अभी हमें अवेलेबल फॉर्मेट दे रहा है कि कौन कौन से फॉर्मेट इसके पास अवेलेबल है। देखो ये जो है हमारा ये बारह दस बाईस ये है, ये हमारा सैटरडे दिसंबर ये है। अब जो भी आपको जैसे हमने ये उठाया हमने और इसको हमने क्या किया, ओके कर दिया। तो ये देखो ये हमारे आ गया। अब देखो इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग इसको। फिर इसको मैं कहाँ ले जाता हूँ, इधर, इसको मैं फिर क्या आता है हमारे पास, ऑब्जेक्ट आता है दोस्तों, insert object, insert an embedded object. ये आपको एक ऑब्जेक्ट इंसर्ट करने की परमिशन देगा। मतलब आप देखो, मैं इसके अंदर आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले जैसे यहाँ पे हमें कोई ड्राइंग वगैरह बनानी है, जैसे नीचे बनानी है, नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं हम यहाँ पे। जैसे देखो अब मैं आपको ऑब्जेक्ट दिखाता हूँ, देखो क्या होता है ऑब्जेक्ट। ये क्या कर रहा है कि आप उसको कौन सा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, कैसा करना है, कौन सी फाइल आपको लानी है। तो मैं बिट मैप इमेज में जाता हूँ। बिट मैप इमेज कौन सी होती है आपकी, पेंटिंग होती है, एम एस पेंटिंग जिसको बोलते हैं। क्लिक किया, ये देखो एम एस पेंटिंग का पेज खुल गया। आप यहाँ से कोई भी डिजाइन बनाओ, जैसे हमने ये डिजाइन यहाँ से देखो दोस्तों, हम एक डिजाइन बना लेते हैं, इसके अंदर सर्किल ले लेते हैं, ले लिया। अब उसके अंदर कलर डालते हैं, देखो कलर यहाँ से लेते हैं, जैसे ये कलर लिया हमने, ये कलर डाल दिया। फिर हमने इसके बाहर ये कलर डाल दिया, फिर सबसे बाहर देखो जैसे हमने ये कलर डाल दिया। ये हमने एक डिज़ाइन बना ली। कहने का मतलब है कि हमने एक डिज़ाइन बना दी। अब उस डिज़ाइन को डायरेक्टली MS Word के अंदर हम इंसर्ट कर सकते हैं, न कि वहाँ से कहीं से और से इसको चूज करके लाने की जरूरत पड़ेगी। जैसे हम इसके ऊपर क्रॉस करते हैं, क्रॉस करते ही ये ऑटोमेटिक उसके अंदर चली जाएगी MS Word में। देखो देखो दोस्तों ऑटोमेटिक आ गई। तो ये होता है हमारा क्या ऑब्जेक्ट होता है। फिर उससे आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, सिंबल ब्लॉक आता है। सिंबल ब्लॉक क्या होता है दोस्तों, देखो अभी आपको बताते हैं सिंबल ब्लॉक के बारे में। जैसे इक्वेशन आती है, इक्वेशन क्या होती है, इंसर्ट कॉमन मैथमेटिकल इक्वेशंस और build up your own equations using a library of math symbols. मतलब इसके अंदर मैथ के सिंबल्स की आपको क्या मिलेगी, एक लाइब्रेरी मिलेगी। मतलब मैथ के कुछ सिंबल्स जो हमें यहाँ MS Word के अंदर नहीं मिलते हैं, वो हमें कहाँ मिलेंगे, यहाँ मिलेंगे। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया, हमने इक्वेशन देखो ये हमने उठा ली। अब आपके सामने देखो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ एक बार। देखो अब ये हमारे पास आ गई। अब आप इसमें चाहो तो देखो अब इनकी एक बार थोड़ी सी साइज इंक्रीज कर देता हूँ ताकि दिखाई दे जाए आपको सभी को। देखो अब ये हो गया। अब आप क्या करो, जैसे आपको कुछ चेंज करना, जैसे हमें ये बी की जगह क्या रखना था, ए, तो ये ए कर दिया हमने। माइनस की जगह आपको क्या करना था, प्लस करना था, तो वो हमने प्लस कर दिया। जो आप इसमें चेंजेस करो वो आप इस डिजाइन के अंदर अपने हिसाब से इनको चेंज कर सकते हो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब हम उससे आगे बढ़ते हैं। तो इसके अंदर और भी इक्वेशंस होती हैं, जो चाहो आप देखो ये रही इक्वेशन और देखो ये उठा लेते हैं। अब यहाँ पे आपको जो भी चेंजेस करने हैं वो आप कर सकते हो। देखो वन की जगह आप क्या करो, जैसे फाइव कर दिया, कोस के जैसे ऊपर आपको एन की जगह सी कर दिया। जो भी आप यहाँ लेना चाहो वो कर सकते हो इसके अंदर, जो हमें नॉर्मली वहां बनाने में काफी मुश्किलें आती हैं और दोस्तों बनती भी नहीं है ये, इसलिए अलग से इक्वेशन दी जाती है। फिर आते हैं हमारे पास क्या, सिंबल्स आते हैं। तो सिंबल्स क्या होते हैं दोस्तों, देखो सिंबल्स कुछ ऐसे डिजाइन होते हैं जो कि हमें Home टैब के अंदर नहीं मिलते, तो इनको हम यहाँ से मोर सिंबल के अंदर जाओ। देखो जैसे आपको वॉच चाहिए, घड़ी चाहिए, तो आप इसको यहाँ से देखो वॉच चाहिए तो आप इसके ऊपर क्लिक करो और इंसर्ट करो और क्लोज कर दो। देखो ये आपकी वॉच मिल गई आपको। अब इस वॉच को आप बड़ा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ से आप इसको देखो आप इस वॉच को बड़ा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। फिर वापस आप इंसर्ट में जाओ और सिंबल्स में जाओ और देखो और भी आपको कुछ सिंबल्स चाहिए, जैसे यहाँ से आप उठाओ इनको, जैसे ऊपर लेके जाओ इसको, जो भी चाहिए, जैसे हमें ये डिज़ाइन चाहिए तो इसके ऊपर क्लिक किया और इंसर्ट पे किया और क्लोज किया तो देखो ये डिज़ाइन हमें ये मिल गई। जो आप इसके अंदर डिजाइनें चाहते हो वो आपके सिंबल्स के अंदर आपको मिल जाएंगी। इसके अंदर हम क्या लिख सकते हैं, अपने अलग अलग सिंबल हम बना सकते हैं, ड्रॉ भी कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे कॉपीराइट का है, ये रहा, ये बना सकते हैं आप। यहाँ पे आप ट्रेडमार्क का है, जैसे ये रहा हमारे पास, ये चाहिए है ये डिज़ाइन, तो इसके ऊपर हम क्लिक किया और इंसर्ट पे किया और क्लोज करो तो देखो ये भी हमारे पास डिजाइन आ गई। ये था दोस्तों हमारा सिंबल ब्लॉक। तो हमने क्या पढ़ा आज दोस्तों, हमने आज Insert tab के अंदर पेज पढ़े, टेबल्स पढ़े, इलस्ट्रेशन पढ़े, लिंक्स पढ़े, हेडर एंड फुटर पढ़े, टेक्स्ट पढ़े, सिंबल्स पढ़े। तो दोस्तों अगर आपको इनमें किसी भी टॉपिक के ऊपर या किसी भी ऑप्शन के अंदर आपको कोई प्रॉब्लम लगे तो आप comment box में कमेंट डालना, ताकि उसके अंदर हम उसी टॉपिक के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाकर डाल देंगे। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो दोस्तों इसको लाइक जरूर करना और जितना हो सके अपने दोस्तों के पास इसको शेयर करो। और दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलना और सब्सक्राइब करने के साथ में उसके साथ आने वाले बेल आइकन पे जरूर प्रेस करना, तो आपको, जिससे आपको हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।